नमस्कार, मैं डॉक्टर रमेश चंद मीणा, सहायक आचार्य चित्रकला, राजकीय कला महाविद्यालय कोटा, आप सभी का आपके अपने YouTube channel कलायन towards the art में हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं। आज के हमारे इस YouTube पर जो ई व्याख्यान है उसका अध्ययन विषय है राम जैसवाल आधुनिक चित्रकार। प्रस्तुत ई व्याख्यान के माध्यम से हम आधुनिक भारतीय चित्रकार राम जैसवाल जी के व्यक्तित्व व कृतित्व के बारे में जानने और समझने का एक प्रयास करते हैं। आइए उस पर एक विहंगम दृष्टि डालते हैं। जब अंतर्मन में प्रतिबिंब प्रतिबिंबित संवेदनाएं रूप और रंग का वर्ण करके चित्रण तल पर उतरती हैं तो वही चित्र में कविता होती है, एक आनंद की अभिव्यक्ति। ये शब्द हैं कलाविद राम जैसवाल जी के कला के बारे में। कला के संदर्भ में उनका कहना है कि कलाकार स्वयं से मुक्त होकर जीवन से जुड़ता है और अपने संस्कारों के गवाक्षों से जीवन को आत्मसात करता है और अपने रचना संसार में उतार कर परिष्कृत स्वरूप देकर अनुभूतियों में भिगोकर अपनी सृजन धर्मिता से अभिव्यंजित रचना करता है। और सामान्य जन पुनः अपने अहम से मुक्त होकर कला अभिव्यक्ति के माध्यम से जीवन के विराट सौंदर्य का साक्षात्कार करता है, उसका आत्मदर्शन करता है। इस तरह कला जीवंत होती है। अब हम राम जैसवाल जी की जो सृजन यात्रा है उसके विभिन्न जो चरण हैं उनको जानने और समझने का प्रयास करते हैं। प्रथम जन्म। मानवीय संवेदनाओं के चितेरे कवि और लेखक राम जैसवाल जी का जन्म भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में मथुरा जनपद के अंतर्गत एक छोटे से कस्बे सादाबाद के मध्यम वर्गीय वैष्णव परिवार में 5 सितंबर 1937 ईस्वी में हुआ था। शिक्षा। राम जैसवाल अपनी प्राथमिक शिक्षा के समय से ही श्यामपट्ट व कागज पर राधा कृष्ण, राम, हनुमान, शिव, महात्मा गांधी इत्यादि का रेखांकन व चित्रण करने में रुचि ले रहे थे। इस कला अभिरुचि को देखते हुए अपने शिक्षक की प्रेरणा से उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में government school college of arts and craft college Lucknow में कला डिप्लो, डिप्लोमा के लिए प्रवेश लिया। लखनऊ अध्ययन की इस पाँच वर्ष की समयावधि में आपको बंगाल स्कूल के प्रतिनिधि कलाकार शिक्षक Asit Kumar Haldar, H Roy Chowdhury, L M Sen, Shri Ram Vaishya, Shridhar Mahapatra, H L Made, Madanlal Nagar व पद्मश्री सुधीर रंजन खस्तगीर जैसे कला अध्यापकों का सानिध्य व स्नेह प्राप्त हुआ। वह चित्रकला विषय से आपने स्नातकोत्तर की डिग्री भी प्राप्त की।
जीविकोपार्जन के लिए राम जायसवाल ने तीन वर्ष लखनऊ मेडिकल कॉलेज में कलाकार आर्टिस्ट के पद पर कार्य किया। उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में मेरठ कॉलेज मेरठ में कला प्राध्यापक नियुक्त हुए और आपका कला शिक्षक बनने का सपना साकार हुआ। तदुपरांत आप उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में दयानंद कॉलेज अजमेर राजस्थान में कला प्राध्यापक नियुक्त हुए। यहाँ आपने स्नातकोत्तर स्तर पर कला अध्यापन कार्य किया। एक बार राजस्थान आने के बाद आप सदा के लिए यहाँ से जुड़ गए। राम जायसवाल की सृजनात्मक यात्रा व चित्र। आपकी कला सृजन यात्रा को मुख्यतः तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है। प्रथम उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी तक का समय, दूसरा उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी तक का समय और तीसरा उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी से लेकर वर्तमान काल तक का समय। तो अब हम प्रथम चरण या प्रथम दौर की जो सृजनात्मक दौर है उसके बारे में चर्चा करते हैं। उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी तक का समय। सृजन के इस प्रथम दौर का अधिकांश समय राम जायसवाल का लखनऊ में व्यतीत हुआ। इस समय वो लखनऊ स्कूल ऑफ आर्ट्स जो है उसमें कला अध्ययन कार्य कर रहे थे। इस समय अवधि के चित्रों में बंगाल शैली की वास पद्धति के चित्रण की बहुतायत रही। साथ ही जल रंग में प्रकृति चित्रण व आवक्ष चित्रण कार्य भी आप सृजित करते रहे। वियोगी शिव, आदि अनादि, राधा कृष्ण, राम, लक्ष्मी, सरस्वती, गंगा, ईसा मसीह, अजान, अतीत, उन्मुना, पुरवाई, बंदी, वियोगी, मोती महल, गोमती के पुल, छतर मंजिल या रेजिडेंसी के दृश्य चित्र व मित्र और संरक्षकों व अनेक आकर्षक आवक्ष व्यक्ति चित्र इत्यादि महत्वपूर्ण इस समय के चित्र रहे। आपकी काव्यात्मक चित्र जयशंकर प्रसाद के आंसू महाकाव्य पर आधारित रहे। कला समीक्षक पद्मश्री राधा कमल मुखर्जी व पद्मश्री सुधीर रंजन खस्तगीर ने इस प्रारंभिक दौर में आपकी कला को सराहा और उसकी भूरी भूरी प्रशंसा की। उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में आप मेरठ कॉलेज मेरठ में कला प्राध्यापक नियुक्त हुए। यहाँ आपने दूसरी ईदी, बंगाल शैली, प्रणय व यात्रा का अंत जैसे उत्कृष्ट चित्रों को सृजित किया। अब आपकी कला का दूसरा दौर जो उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी तक का समय रहा। कला सृजन के इस दौर में राम जायसवाल उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में दयानंद कॉलेज अजमेर में कला प्राध्यापक नियुक्त हुए। इस तरह इनका सीधा साक्षात्कार मरुभूमि राजस्थान से हुआ। फिर वे सदा के लिए यहाँ के हो गए। इस दौर में प्रकृति के मूड को आपने अपने चित्रों में जीवंत किया। साथ ही आवक्ष व व्यक्ति चित्रों का बाहुल्य रहा। इन चित्रों में चित्रित वृक्ष, पशु, घर व मानवाकृतियाँ प्रभाववादी हैं, उभरती स्मृतियों सी हैं और ये सभी चित्र एक उभरती स्मृति स्मृति के रूप में स्मृति से हैं। ये राजस्थान के प्रतिनिधि जलरंग चित्रकार कहे जाने लगे।
पद्मश्री आर एस बिष्ट ने जायसवाल के जल रंगीय चित्रण के संदर्भ में कहा है कि जल रंगीय चित्रण शुरू से ही लखनऊ आर्ट्स कॉलेज का मिजाज रहा। राम जास राम जायसवाल जैसे प्रतिभावान चित्रकार हैं जिनकी प्रतिभा बहुमुखी है, किंतु जल रंगीय चित्रण उनकी विशिष्टता रही। इन्होंने राजस्थान में फैले रेगिस्तान, झीलों और अरावली पर छाए धुंध तथा रंगीन भीड़ भरी गलियों को सूक्ष्मता से अपनी तूलिका में पकड़ा है और लखनऊ स्कूल के मिजाज को भी अपने चित्रण में ताज़ा रखा है। अब इनके चित्रण का तीसरा दौर आता है सृजनात्मक यात्रा का, वो उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी से लेकर वर्तमान तक का समय है। इस दौर में चित्रों में अगाध विविधता के दिग्दर्शन होते हैं। आंगन में दोपहरी, पूजा का दिन, तुम्हारा खत पराए नाम, अपनी अपनी इत्यादि में तान की प्रमुखता है। स्ट्रीट सिंगर प्रणय चित्रों में आकार का आधुनिक प्रयोग द्रष्टव्य है। व्यंग्यात्मक चित्रण में नीतिज्ञ नामक चित्र है जिसमें राजनीतिज्ञों को कौवों के रूप में चित्रित किया गया है। खंडित संस्कृति, अवैध और भय नामक चित्र भी व्यंग्यात्मक चित्र हैं जो इनके प्रमुख चित्र हैं। इस अवधि में चित्रित इनके आधुनिक चित्र टेम्परा व तैल माध्यम में प्रमुखतया चित्रित हुए। कला समीक्षक प्रोफेसर रत्नाकर विनायक साखलकर ने जायसवाल के आधुनिक सृजन पर टिप्पणी की और कहा कि जायसवाल कभी आधुनिक सृजन नहीं कर सकते क्योंकि बंगाल स्कूल का लिरिकल बैकग्राउंड सदा उसमें बाधक रहेगा। इस बात से स्वयं राम जायसवाल जी भी सहमत रहे। आषाढ़ का प्रथम दिन, कस्बे में सुबह, वर्षा, विरहिणी, सिल्वर मॉर्निंग, गोधूली, हवाएं, यूकिलिप्टस अर्थात सफ़ेदे के वृक्ष, पुष्कर इत्यादि भी आपके महत्वपूर्ण। राम जायसवाल जी का पोर्ट्रेट्स अर्थात आवक्ष चित्रण के संदर्भ में कहना है कि इस अनवरत जीवन यात्रा में शायद वे ही चेहरे पास से गुजरे जिनसे अपनेपन के संस्कार थे और वह अपनापन उम्र, रंग, आकारों के किसी भी हिस्से से व्यक्त होता रहा। इसी आकर्षण ने पोर्ट्रेट अर्थात आवक्ष पेंट करने को बाध्य किया और न यह क्रम तृप्त हुआ है अभी तक, शायद होगा भी नहीं। कहीं आकारों की संगति, कहीं आंखों के माध्यम से झांकता अंतर, फिर उस पर कहीं रंगों का ठहराव और किसी चेहरे पर छाया प्रकाश का नाटक भी आकर्षण उत्पन्न करता है और यूँ अपनों के साथ और अपनों को अपने साथ रह और रख पाता हूँ। राम जायसवाल जी के जो पोर्ट्रेट्स हैं उनमें टेक्सचर, ब्रशिंग, डिस्टोर्शन इत्यादि की रचनात्मक प्रयोग लिए नहीं पेंट करते हुए इन सब के साथ पात्रगत चरित्र और सादृश्य को भी उतना ही महत्वपूर्ण मानते हैं। जलरंगीय पोर्ट्रेट्स में जितनी पारदर्शिता है, कोमलता है, तैलरंगीय चित्रण में उतनी ही ताजगी है।
चित्र साधना के साथ ही जायसवाल की लेखन यात्रा भी अनवरत गतिमान रही। असुरक्षित, उग्रह, समयदंश, विषजल आपके प्रमुख कहानी संग्रह हैं। आपकी कहानियाँ देश के प्रमुख पत्र व पत्रिकाओं जैसे सारिका, कल्पना, नया प्रतीक, संबोधन, कहानी, नई कहानी, धर्मयुग, आजकल, मधुमती, बिंदु इत्यादि में प्रकाशित हुई। बिंब प्रतिबिंब आपका महत्वपूर्ण कविता संग्रह है। आपकी कविताओं के संदर्भ में जायसवाल का कथन है कि मेरी ये कविताएं उन सभी के लिए हैं जो अपने ऊपर आरोपित अव्यवस्था से जूझ रहे हैं, तुम, मैं और सब। अब राम जायसवाल जी की सृजन यात्रा में जो सहभागिता रही उनकी, उसको उल्लेखित करते हैं। अखिल भारतीय चित्र प्रदर्शनी रायपुर में उन्नीस सौ बयासी ईस्वी, All India Fine Art and Craft Society प्रदर्शनी नई दिल्ली, राजस्थान ललित कला अकादमी की वार्षिक प्रदर्शनी उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी से वर्तमान तक, तुलिका कलाकार परिषद उदयपुर की प्रदर्शनियों में, कैनवास आर्टिस्ट ग्रुप की वार्षिक प्रदर्शनी उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी से लेकर आज तक, संकलन ग्रीष्मोत्सव चित्र प्रदर्शनी उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी, राजस्थान ललित कला अकादमी व अन्य प्रमुख संस्थाओं द्वारा आयोजित अखिल भारतीय चित्रण शिविर व संवाद कार्यक्रमों में सहभागिता रही। कला पत्रिका रचना का आपने संपादन किया। हिंदी साहित्यिक पत्रिका प्रयास का भी आपने संपादन किया। हिंदी साहित्यिक जो कहानी संग्रह है आवाज़ों का जंगल, हिंदी कहानी संग्रह आवाज़ों का जंगल का भी आपने संपादन किया इत्यादि आपके प्रमुख कलात्मक सहभागिता रही। पुरस्कार ललित कला परिषद लखनऊ के द्वारा पुरस्कृत हुए। पूर्व राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद द्वारा पुरस्कृत उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में हुए। राजस्थान ललित कला अकादमी का अकादमिक पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर व उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में आपको प्राप्त हुआ। अखिल भारतीय चित्र प्रदर्शनी रायपुर उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में आप सम्मानित हुए। राजस्थान ललित कला अकादमी द्वारा कलाविद सम्मान से आपको सम्मानित किया गया और आप राजस्थान में उन गिने चुने कलाकारों में स्मृत किए जाते हैं जिनको कलाविद सम्मान से राजस्थान ललित कला अकादमी ने सम्मानित किया गया। इस तरह से आप कलाविद राम जायसवाल के नाम से कला जगत में विख्यात हैं। भाषा विभाग हरियाणा के द्वारा कहानी प्रतियोगिता का प्रथम पुरस्कार उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में आपको प्राप्त हुआ। राजस्थान साहित्यिक अकादमी का कहानी पुरस्कार उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में आपको प्राप्त हुआ। राजस्थान साहित्य साहित्य अकादमी का काव्य पुरस्कार आपको उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में प्राप्त हुआ। इस तरह ये आपके प्रमुख स्मृत पुरस्कार हैं।
अपनी कला में आधुनिकता के संदर्भ में राम जायसवाल जी का कथन है कि आधुनिकता का अर्थ अर्थ मेरे लिए मात्र आक्रोश, मात्र प्रयोग अथवा सृजन को व्यक्तिगत हस्ताक्षर में सीमित करना नहीं है। वह आधुनिक भावबोध और जीवन के समानांतर उसे अभिव्यंजित करती चले। पुनः दोहराते हैं कि आधुनिकता का अर्थ मेरे लिए मात्र आक्रोश, मात्र प्रयोग अथवा सृजन को व्यक्तिगत हस्ताक्षर में सीमित करना नहीं है। वह आधुनिक भावबोध और जीवन के समानांतर उसे अभिव्यंजित करती चले। चित्रण व लेखन दोनों साधनाओं को आप आज तक अनवरत साध रहे हैं। आजकल जिनमें आधुनिक भावबोध खासकर उभर कर आए चित्र सृजन व काव्य रचना दोनों में आपके आधुनिक भावबोध प्रत्यक्ष हो रहे हैं। आप आज भी अपनी सृजन धर्मिता से कला जगत को निरंतर लाभान्वित कर रहे हैं, जो विलक्षण है, अप्रितम है। आप राजस्थान की आधुनिक कला जगत के सशक्त सशक्त हस्ताक्षर हैं। इस तरह से राम जायसवाल जी राजस्थान की आधुनिक कला जगत में जल रंग के प्रतिनिधि चित्रकार कहे जाते हैं और राजस्थान की आधुनिक कला के एक सशक्त हस्ताक्षर के रूप में आज भी अपनी उपस्थिति दर्ज करवाते हैं। जीवन के इस पड़ाव में भी वो निरंतर सृजनशील हैं, सृजनरत हैं। वो उनकी साधना अविरल रूप से, निश्चल रूप से, निर्बाध रूप से निरंतर बह रही है, गतिमान है। ये कुछ प्रमुख चित्र हैं श्रीमान राम राम जायसवाल जी के, कलाविद राम जायसवाल जी के। प्रस्तुत चित्र प्रथम जो खंडित संस्कृति का आप देख रहे हो, यह एक व्यंग्यात्मक चित्र है। इसमें सरस्वती की प्रतिमा को खंडित बताया गया और साथ में सामने पुस्तक हैं और उनमें सेब, चाकू इत्यादि के द्वारा जो वर्तमान में सांस्कृतिक हास्य हो रहा है उसको इस चित्र के माध्यम से उन्होंने अभिव्यक्ति दी। ये दूसरा चित्र समुद्र का मानव मर्दन का है, जो राम के द्वारा समुद्र का जो सील भंग किया जाता है उस प्रसंग को समाहित करता है। ये राधा और कृष्ण का चित्र है। अगले हम देखते हैं तो ये पक्षी चित्र जो प्रकृति चित्रण का है, ये बंधन, ये श्री राम चित्र विषय शीर्षक चित्र है। ये प्रस्तुत चित्र पहला ब्रह्मा जी का है और दूसरा ईसा मसीही जी का चित्र है। इन चित्रों के माध्यम से आप राम जायसवाल जी के कृतित्व को आसानी से समझ सकते हो। और आगे देखते हैं आप ये इनका जो दृश्य चित्र पुष्कर और यूकेलिप्टस या सफ़ेदे के वृक्ष नामक जो दृश्य चित्र हैं उनके माध्यम से उनके जल रंग के कार्य को और जल रंग के माध्यम से जो उन्होंने कार्य किया है उसको, उसकी तकनीकी की गूढ़ता को, उस गूढ़ रहस्य को आप प्रस्तुत चित्रों में देख सकते हो कि उन्होंने कितना जीवंत चित्रण किया है और जल रंग में उनकी साधना कितनी निष्णात है। इसके बाद आप आगे देखते हो कि जो भय और हवाई नामक चित्र हैं, यह भय चित्र किस तरह से एक तोता पिंजरे में कैद है और उसके पंख कटे हुए हैं। और ये हवाई नामक चित्र में जो गर्मी के समय लू चलती हैं, उन लू को, उन हवाओं को कितनी गत्यात्मक रंगों के द्वारा और कितने जीवंत किया है वो दे, देखते ही बनता है। प्रस्तुत चित्र में वो सब द्रष्टव्य है। इसके बाद आप देखते हैं कि गोधूली वेला में जब गाय सांझ के समय घर लौटती हैं तो उनकी साथ कुत्ते भी बने हैं प्रस्तुत चित्र में। किस तरह से घर की ओर आने का जो दृश्य है, उनकी ललक है गायों की घर की तरफ लौटने की, वो कितनी मतलब एक पूरा एक भाव में चित्र है और जो इनकी तुलिका से जीवंत होता है। ये रेजिडेंसी का दृश्य है। इस तरह से राम जायसवाल जी के जो चित्र रहे वो उन्होंने अपनी साधना से जीवंत किए। ये वियोगी शिव और जो लक्ष्मी जी का चित्र है वो मतलब बंगाल शैली का इनमें पूर्णतया प्रभाव दिखाई और परिलक्षित होता है। और वास पद्धति का जो माध्यम से बनाए ये जो चित्र सृजित किए वो अवश्य ही लाभकारी हैं और कला जगत को उनकी अमूल्य थाती हैं। उन्होंने बंगाल शैली की जो वास पद्धति की विशेषता रही उसको बनाए रखा, उसमें उनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही। इसी तरह हम आगे देखते हैं कि राम जायसवाल जी अपने व्यक्तित्व और कृतित्व से एक महान कलाकार के रूप में अपनी अस्थि रखते हैं। इस तरह से प्रस्तुत ई व्याख्यान के माध्यम से मैं आशा करता हूं कि आप सभी अवश्य लाभान्वित रहे होंगे और आप सभी प्रस्तुत हमारे आपके अपने YouTube channel कलायनTOWARDS THE ART को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और सभी को मोटिवेट करें। धन्यवाद एवं शुभ दिन। धन्यवाद।